नमस्कार दोस्तों आपका हमारे आयरुवेदा उधार चैनल में हार्दिक स्वागत है नमस्कार दोस्तों आज हम देबदारवादी कौाथ के बारे में चर्चा करेंगे देबदारवादी कौाथ प्रसूत ज्वर में उत्तम लाब करता है इसका केवल या प्रहत कस्तूरी भेराव रस के अनपान रूप में प्रयोप करने से अतन्तलाब होता है इस से शूल, खासी, स्वास, मूर्शा, कंप, सिरका दर्द और तंद्रा प्लाप आदी उपद्रब युक्त सूत का ज़र हो जाता है यदि प्रलाप हो तो इस कौाथ में लौंग, भ्राम्मी, जटा मासी, तगर, खौरासानी, अजवाइन भी मिलाती जाती है इसके साथ ही देवदारव, बच, कूठ, पीपल, सौठ, काइफवल की चाल, नागरमोथा, चिरायता, कुटकी, धनिया, हर, गच पीपल, जवासा, गोगरू, धमासा, बरीकटेरी, अतीस, गिलोए, कांकला सिंगी और स्याजीरा इन सबके मिस्ण से ये कौठ बनाये जाता है प्रसूता इस्तरी को प्रसप के दिन में ही देवदारवादी कौठ और दस्मूल कौठ दोनों मिलाकर देने से प्राह सूत का रोग होने का डर नहीं रहता है दोस्तो अगर आप अन्य आयरवेदिक दवाईयों की जानकारी चाहते हैं तो क्रपया आयरवेदिक उद्धार की प्लेलिस्ट को अबस्य देखें अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो दोस्तो क्रपया से लाइक करें और साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब करें